अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं ठीक होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सऊदी अरब की लेटेस्ट अहम और तरीन खबरों के बारे में, यानी कि जो लोग सऊदी अरब में रहते थे और वो लोग इंडिया छुट्टी पर चले गए हैं और सऊदी अरब में एक वैक्सीन लगवाए थे या दो वैक्सीन लगवाए थे या वैक्सीन नहीं लगवाए थे, वो लोग इंडिया छुट्टी पर चले गए हैं। या फिर दोस्तों जो लोग इंडिया में हैं और वो नए वीजे पर सऊदी अरब आना चाहते हैं और वैक्सीन उन्होंने नहीं लगवाया है, तो दोस्तों उन लोगों के लिए मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से एक बहुत ही बड़ा ऐलान कर दिया गया है, जो कि दोस्तों उन तमाम लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। तो दोस्तों अगर आप भारत से सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट इंटरनेशनल ट्रैवल करना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, इस अपडेट को मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से शेयर करते हुए जानकारी दी है, जिसमें कि तर्जुमान कर्नल तलाल अल सलहूब ने कहा है कि ऐसे मुकीम गैर मुल्की भी सऊदी अरब वापस आ सकते हैं जिन्होंने कोरोना वैक्सीन की खुराकें नहीं लगवाई हैं, यानी कि जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाया है वो भी सऊदी अरब वापस आ सकते हैं। मुकीम गैर मुल्कियों की वापसी के लिए वैक्सीन याफ्ता होना जरूरी नहीं रहा है। औकाज अखबार के मुताबिक मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा है कि सऊदी शहरियों के बैरून मुमलकत सफ़र करने के लिए PCR Test ज़रूरी था। अब ये पाबंदी ख़त्म कर दी गई है, लेकिन बैरून मुमलकत सफ़र करने के लिए बूस्टर डोज अभी भी ज़रूरी है। मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने कहा है कि इस पाबंदी से 16 साल की कम उम्र के जो लोग हैं उन्हें छूट दी जाएगी, और वो भी जिन्हें तवक्कलना एप्लीकेशन के कैटेगरी में रखा गया है। आगे कर्नल तलाल अल सलहूब ने कहा कि जो मुकीम गैर मुल्की वैक्सीन लगवाए बगैर सऊदी अरब में आएंगे उन पर वैक्सीन के हवाले से वही पाबंदी लागू होगी जो सऊदी शहरियों और मुमलकत में यानी कि सऊदी अरब में मौजूद लोगों के ऊपर लागू की जा रही है। यानी कि दोस्तों अब आप लोग भारत से सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट इंटरनेशनल ट्रेवल कर सकते हैं। दोस्तों आप लोगों को कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे आप वैक्सीन लगवाए हैं या फिर नहीं लगवाए हैं, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों जब आप लोग सऊदी अरब में पहुंचेंगे तो आप लोगों को कोरोना वैक्सीन का दोनों या फिर तीनों डोज लगवाना होगा। बगैर वैक्सीन लगवाए आप लोगों को कहीं भी जाने की इजाज़त नहीं होगी। जिस तरीके से यहाँ रह रहे गैर मुल्कियों और जो सऊदी के नागरिक हैं उनके ऊपर लागू होता है जो नियम, वही नियम आपके ऊपर भी लागू होगा। तो दोस्तों ये बात आप लोगों को क्लियर समझ में आ गई होगी। इसके साथ ही दोस्तों आपको सऊदी अरब आने से पहले अपना Muqeem Ragistration कंप्लीट करना होगा। अगर आपने वैक्सीन लगवाया है तो वैक्सीनेशन सिलेक्ट करना होगा, अगर आपने वैक्सीन नहीं लगवाया तो अनवैक्सीनेटेड सिलेक्ट करके अपना flight number, ticket number, passport number, कहां से कहां जा रहे हैं पूरी डिटेल आपको फिल करना होगा, ताकि दोस्तों आपको कोई दिक्कत ना हो। और Muqeem Ragistration का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
आगे कर्नल तलाल अल सलहूब ने कहा कि सऊदी अरब से बाहर जाने के लिए PCR Test की पाबंदी यानी कि PCR Test के नियम को खत्म कर दिया गया है, लेकिन ऐसे मुल्क यानी कि ऐसे देश का अगर आप सफ़र कर रहे हैं तो सफ़र करते वक्त PCR Test की रिपोर्ट मांगी जाएगी, जहां पर यह पाबंदी अभी भी मौजूद है। तो दोस्तों, अगर आप लोग सऊदी अरब से भारत के लिए डायरेक्ट इंटरनेशनल ट्रेवल करते हैं तो आप लोग अगर फुली वैक्सीनेटेड हैं तो आप लोगों को PCR Test कराने की ज़रूरत नहीं है।